अगर आपको Bollywood की अंदादुन टाइप की movies पसन है तो ये movie भी आपको पसन आएगी अंदादुन एक नए से category में थी जो थी Dark Crime Thriller इस टाइप की movies में characters बहुत ही dark होते हैं जब इनके साथ कुछ गलत होता है तो आप justify कर लेते कि ऐसा होना ही चाहिए था आज के हमारी Korean movie Beast That Link to the Straw और इसका और एक नाम है जो है Beast Clawing at the Straws ये 2020 की Crime Thriller Mystery movie है direction of writing अंदादुन की तरह ही लगती है और अगर आपको पसन आए होगी तो ये भी ज़रूर पसन आएगी movie के last में एक अच्छा सा message भी है तो वो भी हम देखेंगे तो चलिए शुरू करते है movie start होती है और हमारा एक character जिसका नाम होता है junk ये हमें दिखता है ये एक locker के shop में काम करता है अब देर हो चुकी है और ये shop अब burn करने वाला है तब उससे दिखता है कि एक आदमी उसका bag लेने के लिए आया ही नहीं ये जब इस bag को open करता है तो यहाँ बहुत सारे पैसे होते है यहाँ काम करने वाला और एक लड़का होता है जिससे वो बहाना कहेकर ये bag storage में रखतेता है सही से चुपा कर अपने घर आ जाता है इसके घर पर इसकी mother और wife होती है इसके बेटी higher education के लिए एक अच्छे सी university में चली गई होती है जब एक घर आता है तो देखता है कि wife इसके mother की toilet साफ कर रही होती है इसके mother बहुत ही strict type का character है ये बहुत ही बुड़ी है पर अभी भी इसे सब को समझ में आता है उसके इशारे पर सब को नचाती है जब जंग घर पर आता है तो जंग को कहती है तुम्हें वो जॉब छोड़ देना चाहिए इनके पहले दुकान हुआ करती थी पर दुकान पर अब कोई भी नजर नहीं रखता mother कहती है कि father ने कितने efforts लिये थे सब कस्टमर्स पाने के लिए अब तुम्हें दुकान चलानी चाहिए जब यंग वाइफ के पास रता है तो वाइफ खेती है कि हमारी बेटी अब एक साला का gap लेने वाली है उसके education की फीच उसके पास नहीं है और ये भी इसे provide नहीं कर सकते इसलिए एक साला वो काम करेगी और इसके बाद फिर से education करेगी यंग की वाइफ भी महनत यूती है ये भी airport पर साफ सपाई का काम करती है इसके बाद हमारा और एक main character इंट्रोडूस होता है जिसका नाम होता है ते यंग ते यंग airport पर काम करता है वहाँ पर उसका काम लोगों के passport अपरू करना होता है रात में एक ग्याएंग के पास ते यंग आता है इससे बहुत सारे पैसे लिये थे और वो पे नहीं कर पा रहा जो सब पैसे इसने लिये थे तो उसकी girlfriend इसे चुरा कर ले गई है इसके girlfriend का नाम यूनी होता है यहाँ एक बड़ा खतरना गुंडा होता है और उसका right hand भी उसके साथ बेठा हुआ होता है ये गुंडा तेयंग को कहता है कि तुम्हें जल से जल मुझे पे करना है अगर तुम पे नहीं करोगे तो मेरे आदमी को human intestine खाना बहुत पसंद है अपने boss को समझाने की कोशिश करता है कि यूनी उसे भी दगा देकर भाग गई है पर उसका boss समझने वाला नहीं उसे जल से जल उसके पैसे चाहिए मुवी में बहुत सारे character है पर आप ज़रा confused मत हुई है इनकी जो stories है यह perfect sense करती है और आपको सब समझ में आ जाएगा इसके बाद हमारा और एक character जिसका नाम अता है मीरान यह introduce होता है यह एक बार में prostitution का काम करती है इस बार में एक दिन जीनते आता है इसे कोई भी लड़की पसंद नहीं आ रही होती मीरान जब इसके पास जाती है तो इसे वो पसंद कर लेता है जीनते एक्चुल में चायना से आयो होता है मीरान फिर काम करकर घर आती है थोड़ी देर में उसका हस्बन आता है उसके पास जब आता है तो इसे वो डर जाती है क्योंकि हर रात ये इसे बहुत मारता है एक्चुल में मीरान और उसके हस्बन ने एक लोन लिया था फरजी स्कीम्स के चक्कर में आकर ये सब पैसे उन्होंने इन स्कीम्स पर लगा दिये इसके बाद इसका पती मीरान को ही ब्लेम करता है इसके बाद हमें फिर से तेयंग दिखता है तेयंग वही है जो एरपोर्ट पर काम करता है तेयंग को उसके एक फ्रेंड का call आया हुआ होता है और वो इस country में आने वाला है तेयंग अपने कजन से मिलने के लिए आया हुआ हुआ है इसका कजन भी एक बार में काम करता है इसके कजन को पता चल जाता है कि तेयंग को अब कुछ काम होगा इसी वज़े से ये आया हुआ है एक खाना में गरा खाते हैं इधर उदर की बाते करते हैं फिर तेयंग असली बात करने के लिए स्टार्ट कर देता है यह कहता है कि मैंना एक फ्रेंड आने वाला है जिसने बड़ा सा स्कैम किया था वो अपने साथ सब पैसे ला रहा है तो मुझे और बहुत ट्रस्ट करता है इसे वज़े से उसको शक भी ने आएगा तेयंग को यह सब पैसे उसके फ्रेंड से एटने होते हैं अपने कजन को सब प्लान वो बताता है कजन कहता है कि प्लीज मुझे इसमें मत गसीटो वो कोई भी इलिगल चीज नहीं करना जाता पर बहले इनने बहुत सारी चीज़े की है तो इस बार भी तेयंग इसे मना ही लेता है नेकसिन में जंग अपने जौब पर तीन मिनिट के लिए लेट हो जाता है इसका बोस बहुत इखटिया है और इसे बहुत डाटता है जंग अपने साथ काम करने वाले एक आदमी को कहता है कि क्या कोई आया था बैक को लेने के लिए यह कहता है कि कोई भी नहीं आया अब जंग को जड़ा अच्छा लगने लग जाता है नेक सिन में हम देखते है कि मिरान और जीन्दे दोना इक दुसरे के साथ इंटिमेंट हो चुके है जीन्दे को मिरान पसंद आने लग गई है उसे कहता है क्या तुम्हें वो जौब करने कोई ज़रूरत है मिरान जब उठती है तब उसके पीट पर बहुत सारे मार खाने के मांक्स होते है जीन्दे उसे पूछता है क्या तुम्हारे हस्बन ने ये किया है तुम्हें उसे छोड़ देना चाहिए मेरान केती को इस रिलेशन्शिप में स्टक है जीन्दे बोलता है कि मेरे मदर को भी मेरे फादर मारते थे मेरे मदर भी मार खाती थी मैं उन्हें प्रोटेक करने की कोशिश करता था पर वो मुझे रोक लेती थी आदत एक बुरी चीज है क्या तुम भी इसी तरीके से मार खाने की आदत बनाना चाहती हो इसके बाद यसी नहीं खतम हो जाता है नेक सिन में हम देखते कि जंग की वाइफ होस्पिटल में है जंग की वाइफ जंग की मदर को लेकर सीडियो से जा रही थी मदर को लगा कि यह उसे सीडियो से गिरा देखी इसलिए जंग की वाइफ को यह उसे ढखेल दिया इसी वज़े से इसे अफ फ्रैक्टर आया है और यह होस्पिटल में है जंग घर पर आता है और अपने मदर से बात करता है और उसकी मदर सुनने वालों में से नहीं होती नेकसिन में हम देखते है कि तेंग अपने फ्रैंड को लेने के लिए एरपोर्ट पर आया हुआ है वो बहुत वेट करता है और उसका फ्रैंड आता ही नहीं तोड़ी देर में वाह उसके गाड़ी के पास एक डिरेक्ट्व आ जाता है वो तेंग के फ्रैंड का नाम लेता है और कहता है कि उसने एक बड़ा सा स्कैम किया था इसी वज़े से वो उसे ढून रहा है तेंग को पूछ रहा हता है क्या वो उससे जानता है तेंग केता है कि नहीं ऐसे किसी भी नाम के आदमी को में नहीं जानता पर इस डिरेक्ट्व के पास जब ये स्कूल में थे इस क्लास के सब रेकॉर्ड्स होते है जबरदस्ती ये डिरेक्ट्व तेंग को खाना खाने के लिए लेकर आता है तेयंग को उसके फ्रेंड की फोटो दिखाता है और तेयंग भी आप मान लेता है कि उससे पहचानता है यह डिरेक्ट्ट्व कहता है कि मैंने उसके सब कॉल रेकॉर्ड से गराबी निकाले थे पर उसमें तुम्हारा नमबर नहीं है वो एक डवी फोन यूज़ कर रहा होगा यानि कि पुरा शक तेयंग पर ही उसका है तेयंग ने अपने फ्रेंड के साथ बात करने के सब कॉल रेकॉर्ड्स मिटा दिय हो दे तेयंग भी confidently कहता है कि देख लो कोई भी रेकॉर्ड नहीं है इसके बाद डिरेक्टिव कॉल आ जाता है और वहाँ से चला जाता है बहुत ही expensive जगा तेयंग को उसने लाय होगा होता है और तेयंग को इस सब बिल पे करना पड़ता है हमें फिर से जंग दिखता है वाइफ ऑस्पिटल में इसी वज़े से आज काम को लेट हो चुका है अपने बॉस को जब वो कॉल करता है तो उसका बॉस कहता है या अब तुम्हें आने की कोई भी ज़रूत नहीं है उसे वो फायर कर देता है मेक्सिन में हमें मिरान दिखती है उसके हजबन की हेल्थ पॉलिसी वो देख रही होती है तो उसका हजबन एक्सिडेंट से मर जाता है तो उसे half million dollar मिलने वाले होते है इसके बारे में अब वो जीनते से बात करती है जीनते से मिलकर वो अपने हजबन को मारने का plan बनाती है मिरान कहती है कि रात में मेरा हस्बन बहुत ही ड्रिंक करता है और दो-तिन बजे पार से बहार आता है जब मिरान का हस्बन बहार आएगा तब जीनते उसे गाड़ी से उड़ाने वाला होता है जीनते भी इसके लिए मान जाता है और एक आत्मी को उड़ा देता है वो आगे जाता है और मिरान को कॉल करता है कि सब कुछ ठीक रहा है अब वो एक मौंटन पर जा रहा होता है मिरान कहती है कि तुम वहाँ क्यों जा रहे हो जीनते कहता है कि वहाँ एक कॉम्पिलिकेशन हो गया था उसके बॉड़ी में वही नहीं रख सकता था वो जाकर मौंटन पर ये बॉड़ी गाडने वाला है मिरान अब डिस्टब हो जाती है उसका हस्बन अगर गायव हो गया तब उसे पैसे नहीं मिलेंगे अगर मिले भी तो पास साल बाद मिलेंगे वो इतना सारा वेट नहीं कर सकती अब वो निराश होकर बेटी हुए होती है तो थोड़ी देर में उसका हस्बन आ जाता है जीनते ने किसी और ही आदमी को मार दिया था अब नेक सिन में हमें तेयंग दिखता है तेयंग के कजन के पास गैंगस्टर आया हुआ होता है तेयंग अपने फ्रेंड को एटने वाला था सब पैसे उससे लेने वाला था यह सब गैंगस्टर को अब पता चल चुका है तेयंग से भी यह सब प्लान बुलवा लेता है अब इसे भी इन पैसों में से कट चाहिए गैंक्स्टर जाने के बाद तेंग का कजन बहुत ही वरी करने लग जाता है तेंग कहता है वरी मत करो जो भी सब चीजे होती है इसके पीजे कुछ रीजन होता है तेंग फिर उसे एक स्टोरी सुनाता है वो कहता है कि तुम्हें पता है क्यों मैं इस सिग्रेट पीता हूँ इस सिग्रेट का नाम Lucky Strike होता है यह यह था है कि मेरे फ्रेंड के साथ एक लॉंग ट्रिप के लिए मैं जा रहा था हम रोड पर पेट्रोल भरने के लिए रुखे थे मुझे सिग्रेट भाय करने थी मैं सिग्रेट भाय करने के लिए गया और एक बड़ी सी ट्रक आई और मेरे काड़ी को उसने ठोक दिया अगर मुझे सिग्रेट पीने की आदत नहीं होती तो मैं अभी जिन्दा नहीं होता तेंग अपनी बुरी चीजों का भी इसी तरीके से जस्टिफिकिशन करता है इस स्टोरी को आप याद रखे मुवी के लास्ट में आपको काम आएगी मिरान फिर से जीन्दे से मिलती है वो कहती है उनका प्लैन अब अनसक्सेस्फुल हो चुका है उसे फिर से जॉब करना पड़ेगा वो जीन्दे को कह रहे हुथी है कि वो चायना चला जाए वो वहाँ सेफ रहेगा जीन्दे ने उस आदमी को मारा तो मटर करने के बाद उसे बहुत ही पुरा लग रहा है निकसिन में हमें यंग दिखता है यंग का जॉब चला गया है तो पैसो का क्या ये उसे सवाल आता है वो जल्दी से उसके जॉब के यहाँ आ जाता है और पैसो की बैक लेकर बाहर निकलता है येकर जब यहाँ से जा रहा होता है तो वहाँ पुलीस डिडिक्टिवस आ जाते है जॉब में पैसे रख कर गया था उसकी जा चोक कर रहे है यंग उसे नहीं जानता येकर वहाँ से जा रहा होता है तब वहाँ उसका बॉस भी आ जाता है जब बॉस इसकी बैक देखता है तो पुछता है कि इसमें क्या है यंग कहता है कि मेरा सब सामान है तुम मुझे तंग करते थे पर फिर भी ये में सब सहन कर लेता था तुम अब मेरे पौस नहीं हो तुम्हारे साथ में बहुत गलत चीज़े कर सकता हो यह उसे धमकी देकर वहाँ से चला जाता है बौस भी इससे डर जाता है इसके बाद नेक सिन में हमें बार में एक आदमी खड़ा करता हो दिखता है मिरान में वहाँ होती है यह फिर इस बार की ओनर आती है यह यूनी ही है तेहं की गल्फरेंट जो उसके सब पैसे लेकर भाग गए थी यह वही है यह आदमी यूनी ही से डिस्रिस्पेक्टफुल होता है तुम जादा वरी मत करना अब हम देखते जिन्दे को मिरान को कॉल आता है आदमी को मानने के बाद जिन्दे बहुत इडिस्टरब हो चुका है इसे आवाज से सुनाई दे रही है मिरान अभी इससे मिलने के लिए जाती है यह बहुत इडिस्टरब होकर कह रहा होता है और वहाँ सब को जो सेरे में निविकरा करते है जीनते को अभी भी सब गलत लग रहा होता है ये फिर से मिरान से कहता है या वो डारेक्ली पुलिस के पास ही जाने वाला है ये आगे चलने लग जाता है और मिरान बहुत ही डर जाती है इक गाड़ी स्टार्ट करती है और गाड़ी से जीनते को उड़ा देती है उड़ाते वक्त इसका भी एक्सिडन्ट हो चुका होता है फिर यूनी को कॉल लगाती है यूनी को उसके हस्बन का जो इंशॉरंस था इसके बारे में जो सब सिच्वेशन होई थी इन सब के बारे में बता देती है यूनी केती है तो डरने कोई भी जरूत नहीं है मैं सब कुछ ठीक कर दूँगी कार को वगरा वो स्क्राप कर देती है इसके बाद वोसे एक स्विमिंग पूल पर लेकर आती है यूनी के बाडी पर शाक का टैटो होता है इस टैटो की स्टोरी वो उसे बताती है यूनी केती है शाक को बहुत सारे बच्चे होते है पर जब वे पेट में होते है तो एक दूसरे को खा जाते है जो सबसे स्ट्रॉंग होता है ये बहार निकलता है ये इसी प्रिंसीबस से चलती है मीरान को बता रही होती है कि उसके हस्बन को उसे मार देना चाहिए इसके लिए यूनी उसे help करने वाली है उसे एक poison देती है जिससे मीरान का पदी slowly slowly मर जाएगा ये उसे सब कुछ बताती है कि पुलिस के पास उसे किस तरह के नाटक वेगरा करने है मेरान सचुच में उसके पदी को मार डालती है और सब नाटक वेगरा करती है अब इसको इंशॉरंस के सब पैसे मिल जाते है इसके बाद यूनी के पास उसे थैंक्यू कहने के लिए आती है उसे आदे पैसे भी वो दे रहे होती है पर यूनी कहती है कि मैं पैसो के लिए मैंने यह सब नहीं किया वो मिरान को एक नई कंट्री में जाकर नई लाइफ स्टार्ट करने में हेल्प करने वाली होती है यून ही मिरान को गेती है कि अब नई लाइफ तुम स्टार्ट करो जिस आदमी को जिनते ने मारा था वो एक रेपीस था उसके साथ यह होना ही चाहिए था जब यह दोने सेलिबरेट करते है तो मिरान के शैंपियन में उसने बेहोशी की दवा मिला दी होती है रात में मिरान जब उठती है तब यह टेबल पर होती है और यूनी अब इसे मार देने वाली होती है यूनी मिरान के तुकड़े तुकड़े करकर नदी में फेक देती है सब पैसे अब वो ले ली थी है यून ही अमिर होती है पर फिर भी इसे स्कैम करना अच्छा लगता है वो अब सब कुछ सेल करकर सब पैसे लेकर एक नगी कंट्री में जाना जाती है तेयंग जब घर पर आता है तो अपरूब कर सकता है इसी वज़े से वो तेयंग के पास आये हुए होती है तेयंग फिर से इस पर चिट जाता है वो कहता है तुम्हारा काम है इसलिए तुम आई हो तुम मेरे नहीं आई यूने से समझाती है कि ऐसा कुछ भी नहीं है वो सच्वि में उससे प्यार करती है यहाँ डोर पर नौक आती है और डिरिक्टू भा होता है तेयंग इसे देखकर डर जाता है डिरिक्टू जबरदस्ती अंदर आ जाता है यह जब यूने को देखता है तब इस पर लाइन मारने लग जाता है यह सब अब डिरिक्टू अब डिरिक्टू अब डिरिक्टू को कहता है कि तुम्हारा फ्रेंट पकड़ा जा चुका है आज रिवर में मुझे एक बॉड़ी मिली थी तो मुझे लगा कि तुम्हारे फ्रेंट की ही होगी बर एक लड़गी की थी ये लड़की मिरान की होती है जिस तरह से यूनी ने उसके बॉड़ी पर शार का टैटू बनवाय हुआ था उसी तरह से मिरान ने भी बनवा लिया था ये टैटू उस बॉड़ी पर था ये डिरेक्ट्टू तेयंग को कहता है तेयंग को पता जल जाता है कि मिरान को यूनी नहीं मारा है डिनर करते वक इनकी बीर खतम हो जाती है तेयंग कहता है कि जल्दी से जाकर मैं ये लेकर आता हूँ स्टोर में जाकर वो अपने कजन को कॉल करता है वो कहता है कि यूनी वापस आ चुकी है वो अलग कंट्रे में जा रही है तो इसके पास बहुत सारे पैसे हूँगे यूनी इसे पैसे लेने के लिए अपने कजन से हल्प मांग tääरा होता है ये कजन भी हल्प करने के लिए रेडि हो जाता है जब देयंग घर पर वापस आता है तो हमें दिखता है देट्ट्टु को यूनी ने मार डाला है डिरेक्ट्व युन ही पर लाइन मार रहा था तो एक सेकर में उसने उसे मार डाला मुवी में आगे हमें पता चलता है कि जो डिरेक्ट्व था ये डिरेक्ट्व था ही नहीं एक गुंडा था जो ढोंग कर रहा था कि वो डिरेक्ट्व है ये भी पैसों की पीछे ही था यूनी देयंग को उसे help करने के लिए कहती है बॉडी का सब कुछ ठिकाना वेगरा वो लगाते है जब यूनी साफ सबाई करती है तब देयंग एक पैन लेता है और यूनी की सर पर मार कर उसे बहुश कर देता है नीचे पार्किंग में जाता है और इसके गाड़ी में सब पैसे उसे मिल जाते है जब यूनी उठती है तब देयंग ने जिस गैंस्टर से पैसे लिये थे वो गैंस्टर यहाँ आ चुका है देयंग वहाँ से भाग गया है और उनी को उसने फ्रेम कर दिया है उनी तेयंग को कौल लगाती है पर तेयंग कहता है यह तुम्हारे साथ मैंने इतना सब वक्त गुजारा और फिर भी तुमने मुझे धुका दिया था इसका तुम इसे पे बैक समझ लो ये पैसे लेकर फिर तेयंग लॉकर रूम में आ जाता है यही वो पैसे है जो जंग को मिले है तेयंग ये पैसे हारक कर थोड़ी टाइम में वहाँ से जाने माला होता है तब ही इसके सिगरेट खतम हो जाते है सिगरेट लेने के लिए जब वो भाहर आता है तो गैंस्टर उसे spot कर लेता है ये गैंस्टर तेयंग की पीचे पीचे भागता है तेयंग रोड पर आ जाता है और एक गाड़ी की नीचे आकर वो मर जाता है जैसा मूवी में हमने देखा है कि तेयंग बिलीव करता था कि सिगरेट की वज़े से उसे लाइफ मिली है पर उसी सिगरेट नहीं इसकी लाइफ ले ली ये मूवी सुपास्टिशन्स पर एक अच्छा सा कॉमेंट करती है नेकसिन में हमें जंग दिखाय गया है और अपनी वाइब से वो बात कर रहा है अब उने वाइब को कहता है कि अब तुमें काम करने कोई भी ज़रुवत नहीं है इसके वाइब उस व बिलीव नहीं करती और काम पर चली जाती है जंग को फिर उसके बॉस का कॉल आता है उसका बॉस उसे कहता है नो ने figure out कर लिया है कि ये पैसे जंग के पास ही है जब ये जंग को bag के बारे में पूछते है तो जंग कहता है कि वो bag मेरी wife ने मुझी दी थी जंग वहाँ uncomfortable हो जाता है और वहाँ से निकल जाता है गर आने के बाद सब पैसे वो चेक करने लग जाता है तो भी गैंग्स्टर और यूनी वहाँ पोच जाते है यूनी और गैंग्स्टर ऐसा ढोंग कर रहे होते है कि पुलिस डिरिक्ट्यूज है सब पैसे वो ले लेते है अवाजे आ रही होती है तब जंग की मदर वहाती है जंग उन्हें इंट्टिूस कराता है पर मदर कहेती है एक डिरीट्ड तोड़ी ना है इनके हाथ पर टाटूस रगरा है इस तरह के टैट्यूज अलाउड नहीं है यूनी मदर को मारने लग जाती है और बेहोश कर देती है ये गैंग्स्टर भी जंग को बेहोश कर देता है गैंग्स्टर का जब ध्यान नहीं होता तो यूनी गैंग्स्टर को ही मार देती है इसके बाद पैसे लेकर वहाँ से भाग जाती है पूरे घर को उसने आग लगा दी होती है गैंग्स्टर का राइट हैंड जब ये सब देखता है तो इसे बहुत कुस्सा आता है यूनी एरिपोर्ट पर आती है और ये सब पैसे वो लॉकर में रख देती है ये गैंग्स्टर का राइट हैंड यूनी को स्पॉर्ट कर लेता है ये जाता है और बेरह में से इसका मर्डर कर देता है यूनी समझती थी कि वो एक सार्क है सब को मार कर बच कर वहाँ से निकल सकती है पर अब उसका ही शिकार हो चुका है फिर से हम अपने आपको क्या समझते और क्या होता है इस पर और एक कॉमेंट ये मुवी करती है इसके बाद हम देखते है घर जब जल रहा था तो जंग फिर से होश में आ गया था अपनी मदर को लेकर वो बाहर आ जाता है उसका घर भी जल गया है और पैसे भी चले गया है वो रोने लग जाता है उसकी मदर फिर उसे कहती है कि रो मत तुम अभी भी जिन्दा हो यही इंपोर्टन्ट है अगर मुवी में देखे तो बहुत सारे कारेक्टर्स मर चुके हैं ये उसे समझाती है कि तुम्हारे फादर जब वार से वापस आये थे तब हमारे पास कुछ भी नहीं था और तुम्हारे फादर महनत ही थे उन्हें ने शौप खड़ी कि और इसके बाद अच्छे से बिजनेश चलाया जब तक तुम्हारे पास हाथ पेर है और तुम महनत कर सकते हो तब तक कोई भी तुम्हें प्रॉलम ने आएगी जिन्दगी में लालच एक पुरी चीज है और यह हमेशा डुबा करी जाती है मुवी में सब लोगों ने लालच किया है और उन्हें मरना बड़ा है सब ने लाइफ में शौटकर लेने का ट्राय किया और सब लोग फस गये मुवी में सबसे हेल्पलेस कैरेक्टर मीरान का ही था उसका पती उसे मारता था पर रिवेंच लेनी के लिए उसने अपने पती को भी मार डाला जिन्दे पुलिस को कुछ भी बताया ना इसलिए उसने जिन्दे को भी मार डाला वो मिरान का नाम नहीं लेने वाला था पर फिर भी वो कुरोल बन चुकी थी जिस तरीके से उसका हज़़न कुरोल था वही वो बन चुकी थी इसे वज़े से उसे भी प्राइस पे करनी पड़ी अब मुवी के लास्ट में हम देखते हैं कि जंग की वाइफ एरपोर्ट पर काम कर रही है वापर जो वो साफ सपाय कर रही होती है तो लौकर खुल जाता है अंजर जब वो देखती है तो यूनी ने जो सब पेसे छुपाए थे यह सब उसे मिल जाते है यह लेकर तुरंद वहाँ से जा रही है यह हमें दिखता है यही इस मुवी की थोड़ी से आटपटी थोड़ी से हैपी एंडिंग हो जाती है आज मेरी तरब से आप सब को हैपी इंडिपेडनस डे आप सब अच्छे से इंडिपेडनस डे सेलिबरेट किजेगा आज की वीडियो हम यही कतम करते अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लिए इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा बहुत सारी इस तरह की मूवीज लेकर आते रहे तो तो लिए इस चानल को सबस्क्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकन दबाना में मत भूलिए हम फिर से मिलेंगे और एक नहीं मूवी के साथ तब तकी लिए थैंक्यो और हम अपने आपका ख्याल रखें